Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम लोग संविधान सभा के बारे में जानेंगे। हमारे भारतीय संविधान का निर्माण जो है वो कैसे हुआ और संविधान सभा के द्वारा ही हुआ था। तो इससे संबंधित जितनी भी जानकारी है आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। संविधान सभा के द्वारा ही जो हमारा भारतीय संविधान है उसका निर्माण किया गया। और संविधान सभा का गठन किसके द्वारा किया गया था? तो अंग्रेजों के द्वारा गठित कैबिनेट मिशन के द्वारा जो है संविधान सभा का गठन किया गया था। और ये कैबिनेट मिशन का गठन जुलाई 1946 में हुआ, जिसमें टोटल मेंबर थे तीन सौ नवासी, जिसमें से दो सौ बिरानवे जो जो थे वो ब्रिटिश प्रांत के थे, तिरानवे देसी रियासत से और चार जो थे वो चीफ कमिश्नरी थे। इसके बाद इस में जो सदस्य का चयन किया जाता था वो प्रति 10 लाख जनता पर एक सदस्य का चयन किया जाता था और इसमें तीन समाज के मेंबर थे, एक मुस्लिम, सिख और सामान्य। दो प्रमुख पार्टी के सदस्य थे इसमें, जिसमें एक था कांग्रेस और दूसरा मुस्लिम लीग। इसका उद्देश्य था, संविधान सभा जो है, संविधान सभा का उद्देश्य था एक ऐसे संविधान का निर्माण करना जो देश के प्रशासन व्यवस्था को विधिवत रूप से चलाए, ताकि भारत में किसी भी प्रकार की अराजक व्यवस्था जो है वो उत्पन्न ना हो। और संभवतः जो भारत का प्रशासनिक व्यवस्था है उसको देखकर हम लोग एक अंदाज़ा भी लगा सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं कि वर्तमान में जो में है अपने प्रयासों में सफल रहे और आज भी भारत में अराजक स्थिति नहीं है और भारत आज भी विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है। संविधान सभा की पहली बैठक जो है वो 9 दिसंबर 1946 में हुई थी, जिसमें डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे वो इसके अस्थायी सदस्य थे और 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया। एक बार फिर देख लीजिए, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? 9 दिसंबर 1946 को। ऐसे में बार बार रिपीट करने से क्या होता है कि याद हो जाता है। मुझे भी लगता है ना कि जैसे एक बार पढ़ाई करो, दूसरा बार नोट्स बनाओ, तीसरा बार फिर इस तरीके से मैं अभी वीडियो बना रही हूँ तो इसमें भी मेरा एक बार रिपीट हो रहा है। और बार बार क्वेश्चन को रिपीट करने से, उस पर चर्चाएँ करने से जो है ज़्यादा याद रहता है। तो संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? 9 दिसंबर 1946 में। और डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा इसके अस्थायी सदस्य थे और सॉरी अस्थायी सदस्य थे और 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सिंह जो है इसके अस्थायी अध्यक्ष बने।
इसके बाद 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा कि हमारा संविधान कैसा होना चाहिए। 13 दिसंबर 1946 को जवाहरलाल नेहरू ने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा कि हमारा संविधान जो है वो कैसा होना चाहिए और 12 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो पास हो गया। रखा कब गया? 13 दिसंबर 1946 को और 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को उद्देश्य प्रस्ताव जो था वो पास हो गया और इसके सहकारी समिति के अध्यक्ष थे बी एन राव। संविधान निर्माण के समय में तेरह समितियाँ बनाई गई थी, जिसमें एक थी संचालन समिति। संचालन समिति संविधान सभा के संविधान, ये जो संचालन समिति होती है, इनके पास संविधान के सभा को चलाने की ज़िम्मेदारी जो है वो अध्यक्ष की होती है। संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और प्रांत से थे वल्लभ भाई पटेल। वहाँ के मतलब प्रांत के संचालक और संघ से जवाहरलाल नेहरू। एक बार फिर देख लीजिए, संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और प्रांत से थे उसमें वल्लभ भाई पटेल और संघ से जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद प्रारूप समिति जो बनाई गई तो प्रारूप समिति में कुल सदस्य थे सात, जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और हमारे देश का संविधान जो बना, हमारे देश के संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा। दो वर्ष अठारह, ग्यारह माह और अठारह दिन। भारतीय संविधान के निर्माण के चरण में जो हमारे राजनीतिज्ञ थे और जो संविधान सभा के सदस्य थे, वे कभी नहीं चाहते थे कि यह एक कमज़ोर संविधान बने जिसका उल्लंघन बार बार किया जा सके। तो उन्होंने एक सशक्त संविधान बनाने के लिए बहुत सारे संविधानों का अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद जो जो अच्छा लगा वो सारा पार्ट्स जो है अपने संविधान में शामिल किया और इस तरीके से भारत का संविधान जो है एक सशक्त संविधान बना जिसे तोड़ना बहुत मुश्किल था। तो मतलब उस समय इस बात का बहुत ज़्यादा ध्यान रखा गया कि संविधान सभा के जितने भी सदस्य थे वो यही चाहते थे कि भारत का संविधान एक ऐसा संविधान बने जिसका उल्लंघन बार बार नहीं हो। तो इसके लिए इन लोगों ने बहुत सारे देश का के संविधान का अध्ययन किया और जो भी अच्छा लगता था वो पार्ट्स अपने देश के संविधान में शामिल करते गए और इस तरह से भारत का संविधान जो है एक सशक्त संविधान है जिसे तोड़ना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। इसके बाद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारतीय संविधान को पारित किया गया। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, जिसमें जो ये पारित किया गया तो इस पे हस्ताक्षर करने वाले सदस्य जो थे वो दो सौ चौरासी थे। संविधान सभा का जब गठन हुआ तो उसमें जो टोटल सदस्य थे, टोटल सदस्य संविधान सभा के गठन के टाइम, अभी हम लोग देखे हैं गठन के टाइम टोटल सदस्य कितने थे, तीन सौ नवासी, जिसमें दो सौ बिरानवे ब्रिटिश प्रांत से थे, तिरानवे देसी रियासत से थे और चार जो थे वो चीफ कमिश्नरी थे। और जब जो ये संविधान सभा पर हस्ताक्षर किया गया तो वो उसको पारित किया गया तो उस समय इस पे दो सौ चौरासी सदस्य ने हस्ताक्षर करके उसको पारित किया और 26 जनवरी 1950 ईस्वी को इसे लागू भी कर दिया गया। 26 जनवरी 1950 ईस्वी को इसे लागू कर दिया गया और जिस समय ये संविधान लागू किया गया उस समय संविधान में दो सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और 8 अनुसूचियां थी। एक बार फिर देखिए, जिस समय लागू किया गया उस समय संविधान में दो सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और 8 अनुसूचियां थी। इसके बाद अनुसूचियों की संख्या जो है अभी वर्तमान में बढ़ के 12 हो गई है, मतलब ये संख्या जो है बाद में बढ़ी है तो अनुसूचियों की संख्या जो है बढ़ के 12 हो गई है। और संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव जो है वो कैसे होता था इसको भी देख लेते हैं। तो संविधान सभा के सदस्य का चुनाव जो है वो किसी चुनाव पद्धति के द्वारा नहीं होता था, उनका जो चयन होता था वो मनोनयन के आधार पर होता था। विभिन्न प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा उन्हें मनोनीत करके संविधान सभा में भेजा गया। देसी रियासतों द्वारा भी मनोनयन करके ही भेजा गया था। ठीक है, एक बार फिर देख लीजिए, संविधान सभा के सदस्यों का चुनाव किसी चुनाव पद्धति के द्वारा नहीं हुआ, उनका चयन जो है वो मनोनयन के आधार पर किया गया। विभिन्न प्रांतीय विधानसभाओं के द्वारा उन्हें मनोनीत करके संविधान सभा में भेजा गया और देसी रियासत के भी द्वारा, देसी रियासतों के द्वारा भी मनोनयन करके ही भेजा गया था। और इसमें बी आर अंबेडकर जो थे संविधान सभा में बंगाल क्षेत्र का प्रतिनिधित्व जो है वो कर रहे थे। तो, तो संविधान सभा हम लोग पढ़े हैं, तो मैं सोची हूँ कि चलो जो मेरा नोट्स है इसका, इसको एक बार और इसका वीडियो बनाऊँ जिससे कि मेरा वो भी हो जाए और मैं लोगों के साथ इसको शेयर भी कर पाऊँ। तो इसके बाद फिर हम लोग संविधान के बारे में अगला वीडियो जो है वो आएगा, मतलब जैसे जैसे मैं वो करूँगी फिर आप लोगों से शेयर करूँगी। तो मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।